नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. राजधानी patna से लेकर Bihar के हर जिले में झमाझम बारिश देखने को मिल रही है। जहां एक तरफ लोग उमस भरी गर्मी से परेशान थे, तो वहीं मौसम लोगों पर मेहरबान होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग की तरफ से मौसम को लेकर रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। एक तरफ अगर हम बात patna की करें तो राजधानी patna में लोगों को झमाझम बारिश देखने को मिल रही है। जहां एक तरफ देर रात कल या फिर कहा जाए कि पूरे दिन लोग बारिश देखते रहे, बारिश का मौसम जो है उसे एंजॉय करते हुए नजर आए। वहीं किसानों के लिए भी ये बारिश कहीं ना कहीं उनके चेहरे पर मुस्कान लेकर आई है। Bihar में अगले 24 घंटे तक भारी बारिश की संभावना जताई गई है। राज्य के तमाम क्षेत्रों में आज तेज बारिश होने की प्रबल आशंका है। मौसम विभाग ने Bihar में बारिश को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। सुपौल, अररिया और मधुबनी में सबसे ज्यादा बारिश की स्थिति बनी है। दरभंगा, सहरसा, पूर्णिया, मधेपुरा और मुजफ्फरपुर में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। बीते दो दिनों से कई जिलों में भारी बारिश हुई है और बाढ़ की स्थिति भी बन गई है। मौसम विभाग ने ट्वीट कर राज्य में भारी बारिश की आशंका जताई है और लिखा है कि Bihar के विभिन्न क्षेत्रों में 23 सितंबर को भारी बारिश से अत्यधिक भारी वर्षा की संभावना है। वर्षा इस रेड अलर्ट को आम जन से आग्रह कर रहा है, मौसम संबंधित सावधानियां बरतें। आपको बताते चलें कि राज्य भर में गुरुवार की शाम से लेकर शुक्रवार यानी कि कल तक कई जगहों पर झमाझम बारिश हुई है। patna सहित कई जिलों में कई चक्रों में कभी तेज हवा तो कभी धीमी बारिश हुई है। अति भारी बारिश भागलपुर, जमुई, बांका, खगड़िया के एक दो स्थानों में देखने को मिला है। जहां एक तरफ मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई थी कि 23 से लेकर 26 सितंबर तक Bihar के अलग-अलग जिलों में बारिश देखने को मिल सकती है। और अगर हम बात सूबे की करें, patna की करें, तो patna में बारिश जो है वो लगातार दो दिन से हो रही है। एक तरफ लोगों को गर्मी से राहत मिली है तो वहीं दूसरी तरफ बाढ़ की स्थिति भी उत्पन्न हो रही है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.